उसके बाद भाई रैप्टे लगाने की बात कर रहे हैं, ठीक है, मतलब भाई पहले आ गया है जो उसमें खुद नोक हो गए, उसके बाद भैया अपने टीममेट को रैप्टे लगाने की बात चली यार, बहुत गलत। मुझे तो भैया एक टाइम के लिए डर टाइप लग गया था कहीं। तो भाई लोग कैसे हो? तो यार welcome the back back the welcome और स्वागत है आपका एक brand new PUBG the mobile game play video में। और इस मैच में ना भाई मैं किसी और के साथ गलत सीन कर देता हूं। मतलब देखो यार, आपको पता ही होगा मेरे साथ बहुत गलत सीन होते हैं, लेकिन भैया इस मैच में मैं खुद किसी और के साथ गलत सीन कर दूंगा। और भाई माइक मेरा ऑल पे होता है ना, वो जो सुनने वाला उसे माइक या स्पीकर जो भी कहते हैं यार, वो ऑल पे होता है, तो सब कुछ सुनने को मिलेगा। खैर फिलहाल के लिए मैं नोवो आ रखा हूं और आते ही गन फाइट हो जाती है यहाँ पे। और इस मैच में किस्मत काफी सही होने के कारण भैया सीधा उतरते ही बैरल बुरल मिल जाती है। मैं पीछे देखता हूं भाई दो बंदे उछल कूद कर रहे गन के लिए, तो एक की तो पेटी बनी चुकी है, दूसरे को नॉक कर दिया है और इनका तीसरा बंदा यहां अंदर जाके कैंपिंग बिछा चुका है बिल्कुल। और इन भाई को पेलने के लिए मैं बाहर से ही पीक पाक करता हूं, है ना। मुझे पता था यार इस बंदे ने स्कोप वगैरह खोल रखा होगा यहाँ दरवाजे में, और घुसते ही भैया अगर शॉर्ट गन होती तो सीधा पेटी बन जाती। देखो यार हेलमेट के नाम पे ये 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 टोपी है मेरे पे बस। खैर इसकी तो मैंने पेटी बनाई दी है ना। उसके बाद सीन क्या है यहाँ पे, इनका एक बंदा यहाँ से एम फोर भी चला रहा था, तो उसे भी देखना पड़ेगा ना। पहले मैं बस ध्यान से जा रहा हूँ यार, क्योंकि वो टीपीपी लेके बैठा होगा और हेलमेट और वेस्ट के नाम पे मेरे पे कद्दू कुछ नहीं है। तो यहाँ पे मैं देख ही रहा होता हूं कि मुझे दूर एक बंदा छत पे दिखता है, और ये छत है छज्जा है मुझे नहीं पता भाई, बॉट ना कहीं पे भी आ जाएंगे। मतलब वहां पे लैंड किया बॉट, उस पे गन भी होगी जहां तक मुझे पता है, दिख नहीं रहा था इससे, है ना। ऐसी डीपी की लोहा साइड कद्दू कुछ दिखेगा यार उतने दूर का, तो उसको एक आध गोली पेल के नॉक कर दिया। और यहाँ पे एम फोर वाला बंदा सामने ही टीपीपी ले रहा है, तो मैं लेट लाट के जैसे तैसे जाता हूं और इसे पेलने की कोशिश करता हूं यहाँ पे। अब इस बंदे की गन या तो फिर सिंगल में थी या तो भाई गत्ता फूक के बिल्कुल pubg खेलने आ गए थे, है ना। क्योंकि जहां तक मुझे लग रहा है भाई ने बस एक आध गोलियां चलाई, शायद सिंगल में चली गई होगी। खैर उससे क्या यार, देखो अपने को लूट भी मिल गई है, किल भी मिल गई है, तो आगे जाने का टाइम आ चुका है, है ना। और आगे जाते जाते बॉट दिख जाते तो यार दिक्कत कहाँ आ रही है, पेल दो उन्हें। तो यहाँ पे देखो मैं आगे आ गया हूँ, लूटा नहीं है मैंने अभी भी, ठीक है। रास्ते में जो भी मिला इधर आते आते मैंने उठा लिया, सिर्फ लेवल एक की वेस्ट मिली है और हेलमेट के नाम पे मेरे पे अभी भी ये टोपा है। लेकिन देखो यार आपको पता है मैं बहुत ढीठ हूँ, किल की लालच भर भर के है, तो पहुंच गया मैं पेलने। अभी यहाँ पे ना मैं पहले चौड़ में आया था, ठीक है, क्योंकि देखो मैंने लूटा भी नहीं, मैंने बोला यार लड़ रहे हैं ये लोग आपस में, थर्ड पार्टी करके पेलूंगा। और जैसे यहाँ पे मैं आता हूं पता चलता है पूरे चार बंदे यहाँ बैठे पड़े हैं, तो संभल के पेलना पड़ेगा।
और इस बंदे ने ये बोतल में जलती आग इतने जल्दी फेंकी ना भाई, मतलब इसको पेल के मैं सोच भी नहीं पाया था कि अब करना क्या है। मैं सोचने मैं सोचने जा रहा था। होता है ना जब आप टीपीपी टीपीपी खेल रहे होते हो बंदों के साथ तो आप सोचते हो कि भाई अब क्या करें, लेकिन भैया ये बंदा इतनी तेजी से मोली मोली कर गया। तो देखो यार ज्यादा सोचना सोचना होता नहीं है ना, डेढ़ आईक्यू गेम प्ले होता है हमारा। तो मैंने बोला कोई नहीं यार, इसकी मौली को गोली से पेलेंगे हम। और आगे एक बंदा बैठा है और इसी के साथ यहाँ पे नोवो खाली हो चुका है। ठीक है भाई को 10 किल भी मिल गए भैया, पूरी स्क्वाड बैठी यहाँ पे। मैं आया चौड़ में भाई, मैंने बोला यार क्या है हलवा यार, ये लोग आपस में लड़ रहे हैं, ऐसी थर्ड पार्टी करूंगा यहीं पे 20 किल हो जाएंगे मेरे। यहाँ पे आया देखा भाई चार बंदे मेरी तरफ ही चढ़ रहे भैया, फट के चार हो गई थी। लेकिन जैसे तैसे पेल दिया ना भैया, उस मोली से क्या ही डर लग रहा था मुझे, मुझे लग रहा था भैया जल जुला जाऊंगा, लेकिन भाई टाइम पे बाहर की तरफ आया भाई को दो चार गोलियां पेली मुंह में भाई, नीचे नॉक और पूरी स्क्वाड पेल गए यहाँ पे। खैर उसके बाद नोवो वगैरह खाली करने के बाद अपन लोग निकल गए। ठीक है देखो आपको पता ही है यार मैं कहाँ जाता हूँ जब भी किल चाहिए, मैं जाता हूँ रोजोक की पहाड़ियों पे। लेकिन क्योंकि पोचंकी रास्ते में पड़ रहा था, जहां तक मुझे पता है या तो मैंने कुछ गलत ही ड्राइविंग की होगी, यहाँ पे पहुंच गया। तो मैंने बोला क्यों ना पोचंकी में देखते हुए चलते हैं ना, क्या पता कोई आए हो यहाँ पे, और बंदे आए होते हैं क्योंकि ये बग्गी दिखती है मुझे यहाँ पे।
Oh. Mhm.
यहां पे जब मैं बग्गी के पास से गया फुट स्टेप के नाम पे कद्दू कुछ नहीं आया, और जैसी थोड़ा दूर भगा भाई चार पांच बंदे गोलियां पेल रहे हैं। लेकिन हम भी ठीक है यार, मतलब वो कैंप करके जाते समय पेल रहे हैं तो उन्हें ऐसा लगा होगा कि हम भग जाएंगे। लेकिन आपको पता है यार मैं किल और ढीठता यार, आपको पता है अभी तक क्या सीन है हमारा। तो करना क्या है यार, नॉक हो चुका है बंदा और हम रस कर चुके हैं। भाई ये बंदे डेढ़ आईक्यू गेम प्ले करने की कोशिश कर रहे हैं, मतलब एक बंदे ने सीढ़ी में नेट पेल दिया और एक पीछे से कूदते हुए आ रहा है, लेकिन पकड़ लिया पीछे वाले को। और भाई पता नहीं क्यों मैं गोलियां चला रहा हूं, मुझे नेट उड़ते हुए दिख रहे हैं। मैंने बोला भैया यहां से निकल लो क्योंकि यार गोली तो बाद में चल जाएगी, लेकिन अगर नेट फट गया ना जो रस होगा हम पे गलत लेवल पे होगा। और उसके बाद यहाँ पे थोड़ी देर बाद मुझे पता चलेगा कि भाई यहाँ दो स्क्वाड है। ठीक है भाई यहाँ पे दो स्क्वाड बैठी पड़ी है, एक स्क्वाड उधर पे है जो जो जिस पे अभी मैं गोली पेल रहा था जब नेट उड़ते हुए आया, और यहाँ ऊपर पे भी दो ढाई बंदे तीन बंदे बैठे पड़े हैं। तो करना क्या यार, उठाया मैंने नेट दे पत्थरों की तरफ फेंका, जो होगा देखा जाएगा।
अबे।
अब यहाँ सीन क्या होता है यार, यहाँ पे टोटल जो चार बंदे बैठे पड़े होते ना, ऊपर नीचे दाएं बाएं, ये चारों ठिल जाते हैं। लेकिन इनको चारों को पेलने के बाद जब सबकी पेटी बन जाती है भैया, हरा धुआं निकल चुका होता है, साइड से कोई एम फोर पटका रहा है, तो ठीक यहाँ पे मुझे पता चलता है कि भैया यहाँ पे ज्यादा ही सीन हो रखे हैं। एक और टीम है, एक और स्क्वाड उस स्क्वाड हाउस में आके बैठी है। मतलब देखो जब मैं आया था मुझे एक सस्ती बग्गी दिखी थी, बिल्कुल बेशर्मी से साइड में पड़ी हुई। मुझे लगा होगा यार एक आध बंदा कैंप करके बैठा होगा, आके पता चलता है भाई दो स्क्वाड कैंप करके बैठी है। तो देखो यार मेरे को कोई दिक्कत है नहीं, मेरे किल ही बढ़ जाएंगे। और नीचे से जाके भैया चोरी करके मैं छह एक्स भी ले आया हूँ, है ना, क्योंकि देखो यार फोर एक्स मतलब इतना महंगा नहीं चला पाता मैं, और सिक्स एक्स भाई मजा टैप आ जाता है चला के। और एक बंदा फ्लैंक मार रहा होता है इनका। अब भाई हमारे फ्लैंक फ्लैंक खेल रहे थे, तो देखो यार खेलो फ्लैंक फ्लैंक खेलो, मुझे कोई दिक्कत ही नहीं है। लेकिन जब फ्लैंक कर रहे हो यार कम से कम एक महंगी जगह पे कवर लो, क्योंकि उस पत्थर पे कवर लेने की बजाय ना भाई अगर नंगा भगते हुए आते तो शायद वो ज्यादा बढ़िया रहता यहाँ पे। और उसके बाद भाई नाकाम कोशिश कर रहे हैं अपनी टीम के पास वापस जाने की, और भाई वो बंदा इतना बेसब्र कि क्या ही बताऊं। मतलब देखो स्मोक अभी हो रहे हैं, बंदा पहले से ही रेंगना चालू कर चुका है। देखो वैसे मैं जाने तो देता नहीं है ना, क्योंकि नो किया है मैं पेटी ना बनाऊं, ऐसा बहुत ही कम होने देता हूं मैं। लेकिन यार क्या पता स्मोक में बच जाता वो, क्या पता मैं स्मोक में एडजस्ट नहीं कर पाता। लेकिन भाई भैया बेसब्र कतई पहले ही निकल लिए, तो पहले ही हमने भाई को स्पेक्टेट करने भेज दिया है। और इस बंदे का स्प्रे भाई पूछो मत, काफी बढ़िया था। ठीक है भाई ने ऐसी तैसी कर दी है मेरे हेल्थ की, लेकिन यार मेरे पे डीपी थी, छह एक्स था और एक आध शॉट सर पे लग गए, तो यार भाई को ठिलना था ही था। और देखो अब वहां पे चार बंदे हों चौदह बंदे हों यार, रस तो करना ही है मुझे, क्योंकि मैं थक चुका यार यहाँ पे इस घर पे बैठे बैठे थक चुका हूं, आगे जाना ही पड़ेगा। और इधर आके अब मैं समझा मामला, यहाँ पे कोई दूसरी स्क्वाड आ चुकी है और ये भी चार बंदे होते यार, एक की पेटी बनाई दी है मैंने और एक के फुटस्टेप आ चुके हैं मुझे अभी से। और हमारे भाई चालाक बनने की कोशिश कर रहे थे। देखो जब भी आप रस करते हो यार, यहाँ पे नीचे बहुत ही कम देखते हो, है ना, मैं तो बहुत ही कम देखता हूं, लेकिन कई बार क्या होता है बंदे नीचे ही बैठे होते, तो मैंने बोला यार मुझे तो फुटस्टेप आए थे, मैं चेक करके जाऊंगा अंदर, और ये भाई यहीं बैठे हुए मिल गए।
लॉल।
यहाँ पे मैं मजाक नहीं कर रहा, मेरे दिमाग में चल रहा था यार अपनी गाड़ी में पेट्रोल कम है, उस गैस कैन को बैग में भर दूंगा। हमारे भाई ने फोड़ा और पता चलता है बगल में ही एक बंदा कैंपिंग कर रहा है उसके।
भाई इस घर में ना बंदों ने हर कमरे में कैंपिंग बिछा रखी। मतलब देखो पहले हम नीचे आए, नीचे एक बंदा कैंप करके बैठा है। मैंने बोला ठीक है यार बाकी बंदे ऊपर ही होंगे, छत में ही होंगे। ऊपर की तरफ गए, हमारे भाई ने वो गैस कैन को फोड़ दिया जो कि मैं उठाने वाला था यार, दुख हो रहा है, खैर छोड़ो यार। उसके बाद वो भी बंदा उधर पे, और आखिरी बंदा हमारा छत पे लेट रखा है बिल्कुल धैड़ पैड। ठीक है भाई पे हेलमेट नहीं था क्योंकि वो वही था यार जिसको मैंने नॉक किया था, लेकिन भाई चौड़ में लेटे थे अपने। मतलब होता है ना यार कभी कभी कुछ चल रहा है घर पे तो रिश्तेदार आते हैं, सारे कमरे फुल मिलते हैं बिल्कुल टनाटन, जहां पे जाओ वहां पे कोई ना कोई जरूर मिलेगा। खैर उसके बाद मैं ड्रॉप पे आता हूँ ना, ढूंढने के लिए कोई मिल जाए क्या पता। भाग गया भाई ये बंदा पूरे चौड़ में आया। ठीक है अकेला बंदा था, अब उसकी टीम भी जिंदा है कि नहीं मुझे नहीं पता। अकेला बंदा आया, ड्रॉप लिया और चल दिया बिल्कुल भाई चौड़ में, किसी उसको फर्क ही नहीं पड़ रहा किसी से। भैया इस चीज के लिए ना जज्बा चाहिए होता है, चौड़ चाहिए होती है इस चीज के लिए। तो मैंने स्प्रे वगैरह तो बहुत दिया है ना, फ्री की गोली फालतू की गोली पेल दी, और लेकिन बंदा भग के निकल लिया। कोई बात नहीं यार, उसको कभी और देख लेंगे है ना। और अभी जोन इतना अजीब बना है ना भाई, पता नहीं कौन से कौन से कोने में बन जाता है जोन कभी कभी। तो मैं बस कोशिश कर रहा हूं बंदों को ढूंढने की, मुझे गाड़ी दिखती है आगे, और विश्वास मानो मैं नशे में नहीं चला रहा हूं यार, पता नहीं क्यों मुझे ये फट्टा दिखा नहीं। ठीक है मतलब बिल्कुल रोड के बीच में फट्टे खड़े कर रखे भाई, पता नहीं क्या ही सीन है। और आगे बंदे भी हैं, बंदों की गाड़ी दिखती है। तो करना क्या होता है यार, मैं सोच रहा होता हूँ कि ऊपर जाएंगे, हाई ग्राउंड लेंगे, हाई ग्राउंड लेके इनकी धैड़ पैड़ पेटी बनाएंगे। लेकिन यार ऊपर आने के बाद सिर्फ झाड़ी झंकड़ दिखता है मुझे, तो मैं बोलता हूँ कोई नहीं यार चलो नीचे और तैयार हो जाओ, क्योंकि यहीं पे वो गलत सीन होने वाले हैं। देखो यार आप बिल्कुल।
नहीं यार वो रहा साला
Enemies ahead!
डब्बे के पीछे। मार दिया।
और यही होता है जब आप बहुत लालची और जोश में आके बेहोश हो जाते हो यार, यही होता है यहाँ पे।
यार किस्मत की बात है। मैं उस साइड से उतरा।
अब देखो मैंने यहाँ पे एक गीली सूट वाले को नॉक किया है, है ना। ज्यादातर टाइम मैं पेटी बना देता इसकी, लेकिन देखो यार अगर मैंने अभी पेटी बनाई ना इसकी, तो जो इसके टीममेट वहां समूह में बैठे पड़े ना भाई, इसे रिवाइव करने आएंगे नहीं और सांप बन जाएंगे। और यार ऐसी दिक्कत हो रखी है, हमारे भाई की पेटी बनी चुकी है और अभी मैं सांपों से टक्कर दूंगा तो गड़बड़ हो जाएगी।
इसे पहले जो डब्बे के सामने।
हेलो ब्रदर हेलो हेलो भाई। <laughs> टीम अप। हेलो भाई। डीपी ले खड़ा हो।
हाँ।
मार भाई।
मार अबे कहाँ था? अरे पता था एक बंदा मार गया सबको।
नहीं।
मैं यार मेरे मैं कह रहा हूँ बंदे के मुँह पर बैठा हूँ मैं मार।
हेलो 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 हेलो
तेरे रैप्टे मारूँगा तुम तू कहाँ?
कोई है ऑल पे हेलो हेलो।
अब यहाँ पे ये गिली सूट वाला बंदा बिल्कुल जोश में आ गया था, ठीक है। पहले तो भाई आता मेरे पास, भाई कहता भाई टीम अप। मैंने बोला बड़ा भैया ये बहुत सही है, पीछे से दो बंदे नंगा बकते हुए आ रहे मुझे पेलने के लिए, मेरे टीममेट की पेटी बन चुकी है और इनको भैया टीम अप का चल रहा है। मैंने बोला भैया ऐसे नहीं होता यहाँ पे, और मैंने ऑल पे भी नहीं किया माइक, क्योंकि मुझे पता था यार वॉइस ग्लिच हो जाती है कभी, है ना, और इतना पेलने के बाद अगर साउंड रिकॉर्ड नहीं होगा तो बहुत दुख होगा। उसके बाद भाई रैप्टे लगाने की बात कर रहे हैं, ठीक है, मतलब भाई पहले आ गया है जो उसमें खुद नोक हो गए, उसके बाद भैया अपने टीममेट को रैप्टे लगाने की बात चली, यार बहुत गलत। मुझे तो भैया एक टाइम के लिए डर टाइप लग गया था कहीं वो घर पे जाके ना पेल दे अपने टीममेट को। मतलब ये कह रहा था बंदा कि भाई ये डीपी लेके खड़ा है पेलो, उनके टीममेट भैया ओपन में क्या कद्दू पेलते मुझे, और मैं वन we four कर गया। तो भाई लोग यार अगर आपने अभी तक लाइक के बटन को पेला नहीं है ना यार, तो यही टाइम है, यही मौका है, यही समय है, रैप्टे पेल दो बिल्कुल लाइक के बटन को ना इस तरह पेलो वहां पे रैप्टे कि नीला टैप हो जाए। अब देखो मतलब आप दो चार बार भी मार सकते हो लाइक के बटन पे, लेकिन याद रखना यार नीला हुआ तो ही सफल हुआ, लाइक नहीं तो गलत सीन हो गए, समझ जाओ। और अगर आपने लाइक के बटन पे रैप्टे पेल के उसे नीला कर दिया तो यार खतरनाक रैप्टे पेल तो यार बहुत बहुत ही खतरनाक। खैर उसके बाद यहाँ पे कोई बंदा कहाँ पे लेटा है भाई मैं ढूंढ नहीं पाया इसे, ठीक है। मैंने अपनी यहाँ पे जिंदगी बिता दी इस सैक के अंदर, क्योंकि बाहर जाऊंगा यार अब कौन कहाँ सांप बनाए किसे पता। यहाँ पे मैं आया था थोड़ी देर होल्ड करने के लिए, मैंने सोचा यार जून बन जाए फिर निकलता हूँ। आके पता चलता है भाई ये गाड़ी आ रही है, गाड़ी वाले को तो नॉक कर दिया, लेकिन एक बंदा कहीं पे लेट के एम फोर पटका रहा है और मैं उसे ढूंढ नहीं पा रहा हूँ भैया, दिख नहीं रहा है वो मुझे। तो करना क्या यार, मैं बोलता हूँ चलो होल्ड ही कर लेते हैं, अपने को दिक्कत किधर है, कभी तो वो आएगा। और बस मैं कोशिश कर रहा हूँ कि उसकी पेटी भी बना दूं। और हमारे भाई ऊपर की साइड जा रहे थे तो पकड़ के रैप्टे पेल दिए बिल्कुल डीपे से, है ना। ये सही शब्द मिला है रैप्टे, है ना, चाटा मारना कहते हैं शायद रैप्टे को, जहां तक मुझे पता है काफी सही शब्द मिला है। खैर वो सब छोड़ा यार, अभी मैं देख रहा हूं कि ये बंदा है किधर, है ना। एम फोर चली थी भाई, भाई अब अपने आप तो चली नहीं होगी, कोई ना कोई तो होगा जरूर, लेकिन वो कोई ना कोई किधर है मुझे कद्दू भी नहीं पता यार। या तो वो सांप बना है या उस पहाड़ के पीछे है। तो मैं बस इंतजार कर रहा हूं जोन के आने का, क्योंकि यार वो लोग जोन में है नहीं, जो भी उधर लेटा होगा। तो जैसे ही भाई आएंगे हम भी पेल देंगे उन पे डीपी का स्प्रे, अंधा स्प्रे देंगे बिल्कुल।
और मेरे पे सिर्फ घिली सूट है और ड्रॉप की एक भी गन नहीं है यार, मुझे नहीं पता क्यों।
हम्म। हम्म।
यहाँ पे मैं दूर पे सांप बने हुए बंदे को देखने की कोशिश कर रहा हूं, जो मुझे बिल्कुल भी नहीं दिख रहा है, वो है भी नहीं अब वहां पे। लेकिन उतने में ही कोई मेरे साइड आ चुका है भैया, नेड नूट कर रहा है मेरे पे। और देखो अब उड़ते हुए पेलेंगे उसे बिल्कुल।
उसके पीछे एक और बंदा है आराम से।
अब इसके पीछे जो एक और बंदा होता है भैया, वो इसके ए डब्ल्यू एम चटका देता है, है ना। वो बंदा बहुत खुश हुआ होगा, ठीक है, उसने बड़ी मेहनत से ड्रॉप लूटा। मेरे ख्याल से वही बंदा था जो भक्के चला गया था ना गाड़ी से। खैर जो भी हो, भाई ने बड़ी मुश्किल से हेडशॉट या बॉडी शॉट जो भी मारा, बंदे को नॉक किया, ठीक है। मैं यहाँ पे ढीठ बैठा, ठीक है, यहाँ पे बिल्कुल सैक के अंदर घुस के बैठा हूं, मैं सांप को ढूंढ रहा हूं। मैंने देखा अच्छा बगल में कोई नॉक हुआ है, किल चोरी कर ली भाई। और जो गाली पड़ी होंगी यार, मुझे ही पता है कितनी गाली पड़ी होंगी मुझे। और ये पेड़ इतने पतले हैं ना भाई, क्या ही बताऊं। मतलब देखो, अगर आप इन पेड़ों के पीछे टीपीपी वगैरह ले रहे हो ना यार, तो अपने रिस्क में लेना, क्योंकि गोली लग ही जाती है। तो वो बंदा शायद झाड़ी के पीछे छुपा था या उस पेड़ के पीछे छुपा था, उस पर भी गिली सूट था, और वही वो बंदा था जिसने नॉक किया था उस बंदे को, जिसकी मैंने किल चुराई। तो देखो अब यहाँ पे सीन क्या हुआ, मैंने उस बंदे को भी पेल दिया, मैंने किल भी चुराई भाई की, और बाद में आके इन भाई को भी पेल दिया यार। दुख समझ सकता हूं मैं, मेरे साथ भी कई बार हुआ है, लेकिन अब क्या कर सकते हैं यार, एक ही बंदा बाकी है, तो ढीठ की तरह गाड़ी घुमाऊंगा और जैसी स्पॉट होगा यार पेलेंगे उसे धड़ पैड़।
ओ।
और हमारे भाई एम फोर चला देते हैं, ठीक है। मुझे नहीं पता कब क्यों कैसे क्या खुजली हुई भाई को, लेकिन भाई ने एम फोर चलाई। मैं यहाँ गाड़ी चला रहा हूँ, मेरे तक गोली पहुंची भी नहीं क्योंकि मैं पीछे चला गया रिच के उस टाइम तक। लेकिन अब सीन क्या हुआ है देखो, मुझे पोजीशन पता चल गई बंदे की, और यार मैं जोन में भी हूं, तो यार भाई की पेटी बनना तय हो चुका है बस यहाँ पे। और मैं भी अब उसी पतले पेड़ के पीछे आ गया हूं यार, खतरा बढ़ चुका है यहाँ पे। अब यार मुझे लग नहीं रहा था वो बंदा पहुंच पाएगा जोन के अंदर, लेकिन भाई भगते भुगते कूदते काटते कैसे कैसे करके जोन के अंदर आ चुके। लेकिन यार उसके बाद अगला जोन बनता है जिसके अंदर मैं भी नहीं हूं, लेकिन देखो मैं ढीठ हूं और मैं बहुत पास हूं जोन के, है ना। यहां से मुझे असली जोन के अंदर जाना बिल्कुल हलवा है भाई। तो यार ढीठ होने के कारण मुझे पता है एक ही बंदा है, तो मैं नहीं चाहता यार वो जोन से ढीले, तो यहाँ पे मैं बिल्कुल रुक गया हूं, मैं यहाँ से हिलने का नहीं यार। और जैसी वो बंदा आएगा जोन में आने की कोशिश करेंगे भाई बिल्कुल, है ना, क्योंकि यार जोन से ठिल के कौन बढ़ना चाहेगा। और भाई ने अपनी जितनी भी समूह की जमा पूंजी होती है सब कुछ लगा दिया है।
और उसके बाद उस पत्थर तक आ चुके हैं, उस सस्ते पत्थर तक, लेकिन अब नंगा ही भगना पड़ेगा भाई को, तो पकड़ लेंगे हम उन्हें।
हम्म।
<laughs> यार क्या मैं अकेला ऐसा बंदा हूं जिसकी ऐसी हंसी से फटके चार हो जाती है? मैं अपनी उस नकली हंसी की बात नहीं कर रहा यार, मेरे टीममेट की हंसी की भाई ठीक है यार जीत गए, लेकिन यार डराओ तो मत। तो बस भाई लोग यार आज की वीडियो में इतना ही। देखो इस बंदे ने क्या किया, सारे स्मोक यहीं पे फेंक दिए, तीन चार पांच पता नहीं जितने भी भाई ने तीस मिनट में जमा किए होंगे सारे वहीं पे फेंक दिए। और उसके बाद उस पत्थर तक पहुंचे, लेकिन उसके बाद भाई नंगा भगना चालू किया है ना, तो पेलना तो था यार, डीपी थी कैसे ना पेलते। और अभी ये रिकॉर्ड करते हुए ना भाई, ये वॉइस ओवर करते हुए मैंने एक चीज पे ध्यान दिया, वो ये है कि मैंने ए डब्ल्यू एम नहीं उठाई। और यार आपको भी पता है अगर आप ए डब्ल्यू एम और ग्रोजा नहीं उठाते तो पाप चढ़ता जरूर है। तो इस मैच में तो नहीं चढ़ा, लेकिन अब कब क्या हो जाए यार देखते हैं क्या होगा आगे जाके। और आपको पता है यार गलत सीन तो मेरे साथ होते ही रहते हैं, थोड़ा और ज्यादा गलत सीन होगा, कोई बात नहीं यार, देखेंगे क्या होता है। तो आज की वीडियो में इतना ही भाई लोग यार, जाते जाते वीडियो को लाइक ठोकना मत भूलना, और अगर आप यहाँ पे नए हो तो सब्सक्राइब करो और भी ऐसे ही गलत सीन और सस्ती कमेंट्री के लिए। तो कल मिलते हैं भाई लोग यार, बाय बाय।